चलिए आज ये मान ही लेते हैं कि हर पुलिस वाला अपनी ज़िंदगी में बड़ा नाम नहीं कर पाता और बहुत से पुलिस वाले सुरक्षित रखने में मदद करते हैं और कई बार इसका मतलब होता है गंदे गेम खेलना। तो छुपकर आपकी कार को ट्रैक करने से लेकर सीधा आपके मुंह पर सफेद झूठ बोलने तक, आइए देखते हैं कुछ काले छुपे हुए ऐसे तरीके जो कि पुलिस अफसर वाकई यूज करते हैं, लेकिन हमें भरोसा नहीं होता। पीछे की लाइट को छूना। अगर आप ड्राइव करते हैं तो आपने खुद को पुलिस के द्वारा पकड़े जाते हुए पाया होगा। पुलिस वाले ऐसा किसी भी कारण से कर सकते हैं, लेकिन अगर उनको आप पर वाकई शक है तो वो कुछ अजीब करना चाहेंगे। आपके व्हीकल की पीछे वाली लाइट को अपने हाथ से छुएंगे, ठीक है, लेकिन क्यों? शुरुआत के लिए जानिए कि कार को टैप करने से ड्राइवर चौंक जाता है और जो भी कर रहा होता है वो रोक देता है। तो अगर वो तुरंत किसी इलीगल चीज को छुपाना चाहते हैं तो ऐसा फटाक से टैप करने वाला तरीका उन्हें ऐसा करते हुए पकड़ने के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं है, पीछे की लाइट पर थोड़ा प्रेशर डालने से पुलिस को यह भी पक्का होता है कि डिग्गी तो लॉक है ना, जिससे कोई अगर उसके अंदर हो तो छुपकर भाग ना सके। बहुत चालाक है, मैंने ये मान लिया। लेकिन अभी भी ऐसा करने के पीछे का सबसे अच्छा कारण ये नहीं है, क्योंकि वो टाइटल तो तीसरे रीजन के लिए बचा हुआ है, जिससे कि वो अपने फिंगरप्रिंट कार पर छोड़ सके। लेकिन कोई पुलिस वाला अपने फिंगरप्रिंट कार के पीछे लाइट पर क्यों छोड़ना चाहेगा? असल में ये एक फेल सेफ है। पुलिस को कभी कंफर्म नहीं हो सकता कि आखिर उनके सामने क्या आने वाला है, और हो सकता है जिसे वो पकड़ रहे हो वो असल में बहुत ही खतरनाक हो। तो कार पर प्रिंट छोड़ने का कारण ये है कि अगर पुलिस वाले को कुछ भी होता है तो सबूत मिल सके और पता लग सके कि आखिर हुआ क्या था। लेकिन आजकल तो हर गली नुक्कड़ पर सीसीटीवी कैमरा लगे होते हैं और पुलिस वालों के पास भी डैश और बॉडी कैमरा होना आम बात हो गई है। तो अब ये टेक्निक इतनी काम की नहीं रह गई जितनी की पहले थी, लेकिन आज भी कुछ पुलिस वाले इसको करते हैं और ट्रेनिंग के दौरान उन्हें कुछ फोर्सेस में सिखाया भी जाता है। मुझे लगता है वाकई पुरानी आदतें इतनी आसानी से नहीं छूटती भाई। एच टू नो। मैं कह सकता हूं कि मुझसे कभी भी पुलिस ने पूछताछ नहीं की और मैं आशा करता हूं कि आपसे भी नहीं की होगी, लेकिन आप कभी भी पूछताछ के कमरे तक पहुंच सकते हैं तो आपको ये सिंपल चीज याद रखनी है। अगर आपसे सवाल पूछने वाला आपको पानी देता है तो चाहे कुछ भी हो जाए उसे मत लीजिएगा। अगर आप प्यासे हों तो भी इसे मत लीजिएगा, सह लीजिएगा थोड़ा। ऐसा इसलिए क्योंकि शायद असल में पुलिस वाले आपकी प्यास का ख्याल नहीं रख रहे हैं। नहीं, ये बहुत ही सिंपल सा दिखने वाला एक्ट असल में आपके फिंगरप्रिंट और डीएनए चुराने का तरीका है। क्या कहा? जी हाँ, बस वो गिलास उठाने और उसके एक घूंट लेने से ही आपके फिंगरप्रिंट और थूक उस कप में छूट जाएंगे। दूसरे शब्दों में कहूं तो ऐसे सबूत जिनसे वो आपकी सातों जन्मों की कुंडलियां निकाल सकते हैं। नॉर्मली पुलिस तब तक डीएनए नहीं ले सकती जब तक कि उनके पास वारंट ना हो, लेकिन अगर आप यूज करने के बाद अपना ग्लास वहीं पर छोड़ देंगे तो उसे छोड़ा हुआ मान लिया जाता है। इसीलिए पुलिस को इसे लेने के लिए किसी वारंट की जरूरत नहीं पड़ती। और सिर्फ पानी नहीं है जिसका ख्याल आपको रखना है, पुलिस वाले आपकी किसी भी चीज से आपका डीएनए ले सकते हैं। एक यूज किया हुआ टिश्यू, पुरानी सिगरेट का बचा हुआ हिस्सा, आप नाम लीजिए हर वो चीज से वो डीएनए निकाल लेंगे। ठीक है, तो आप सोच रहे होंगे कि मुझे चिंता करने की क्या जरूरत है क्योंकि मैंने तो कुछ भी नहीं किया। देखिए, वैसे तो ऐसा हो नहीं सकता है, लेकिन कुछ करप्ट पुलिस वाले होते हैं जो कि आपका डीएनए और फिंगरप्रिंट ले लेते हैं और फिर आपको झूठे केस में फंसा देते हैं। तो पानी के लिए मना करने पर आप कंफर्म कर रहे हैं कि आपके साथ ऐसा ना हो, है ना? <laughs> मुझे तो लगा था कि सिर्फ क्रिमिनल्स ही चंट चालाक होते हैं भाई। अब आप उन पुलिस वालों पर तो भरोसा नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप हमेशा मेरे अमेजिंग कंटेंट पर तो भरोसा कर ही सकते हैं। बस नीचे देखिए और वो लाइक और सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए। इस तरह से आप किसी भी ट्रिक को मिस नहीं करेंगे। हो गया? चलिए ठीक है, तो कहाँ थे हम?
दोगली ट्रिक, पुलिस से झूठ बोलना वाकई इलीगल है। इनफैक्ट खुद को जेल में बंद करने का ये बहुत अच्छा तरीका भी है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये रूल दोनों तरफ से नहीं चल सकता? जी हाँ, पुलिस वालों को अगर लगता है कि इससे उनकी मदद हो सकती है तो वो आपके मुंह पर आपसे सफेद झूठ बोल सकते हैं यार। तो आखिर वो कौन सी चीज़ है जिनके बारे में वो झूठ बोल सकते हैं? वेल, अगर किसी पुलिस वाले को शक है कि आपने ही क्राइम किया है लेकिन उनके पास कोई एविडेंस नहीं है, तो वो झूठ बोल सकते हैं कि आपके फिंगरप्रिंट्स उन्हें उस सीन से मिले हैं। इस तरह से अगर आप इनोसेंट हैं तब भी आप इसको मना ही करेंगे, लेकिन अगर आपने वो क्राइम किया है तो आप इस ट्रिक में फंसकर अपना जुर्म कबूल कर लेंगे। ये भी कहा जाता है कि पुलिस वाले आई विटनेस की बातों को बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं जिससे कि वो आपके खिलाफ यूज की जा सके। बेशक कोई आई विटनेस ना हो, लेकिन अगर वो आपको भरोसा दिला दें कि वो है तो आप डर जाएंगे और अपना जुर्म कबूल कर लेंगे। ये तो बहुत बड़ा कांड है, है ना? एक इसी तरह के पुलिस वाले को झूठ बोलने का केस सेवेंटीज का है। ओरेगोन स्टेट पुलिस ने कार्ल माथियासों को ठगी के जुर्म में पकड़ा तो तब इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने उससे कहा कि उन्हें सीन के फिंगरप्रिंट उससे मिले हैं। ये सोचकर कि वो पकड़ा जाएगा, उसने मान लिया कि उसने ठगी की है। पुलिस के लिए एक और जीत है ये, है ना? लेकिन असल में नहीं। माना कि माथियासों को जुर्म के लिए सजा सुनाई गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस सजा को हटा दिया और उसे छोड़ दिया क्योंकि इन्वेस्टिगेशन डर और झूठ के माहौल में हुई थी। माथियासों को आखिर में सजा हुई, लेकिन इससे यह पता चला कि चाहे पुलिस कितनी भी छुपी रुस्तम क्यों ना हो, अपने खोदे हुए गड्ढे में वो खुद ही कभी कभी गिर सकती है। झूठ और झूठ। डिटेक्टिव मूवीज में लाई डिटेक्टर और पॉलीग्राफ टेस्ट बहुत ही कॉमन है। अरे आप जानते ही होंगे वो डिवाइस जिन्हें शक के घेरे में खड़े इंसान से बांध दिया जाता है और फिर पूछे जाते हैं हजारों सवाल, और ये सिर्फ डिवाइस छोटी लाइन बनाकर बता देती है कि कब वो झूठ बोल रहा है। डिवाइस तो असली है, लेकिन ये प्रूव नहीं हो पाया कि ये वाकई में झूठ पकड़ने में कितनी सक्सेसफुल है। ये बस दिल की धड़कन और सांस लेने के पैटर्न को दिखाती हैं, जो कि तब बदलते हैं जब आप परेशान होते हैं। लेकिन एक इनोसेंट इंसान भी पूछताछ में नर्वस हो सकता है, इसलिए टेस्ट पर भरोसा नहीं किया जा सकता। लेकिन ये बात सबको नहीं पता होती और इसी का फायदा पुलिस उठाती है। 2009 में कैलिफोर्निया के डारियस एंटोनी मेस से एक बहुत ही भयंकर क्राइम में शामिल होने के शक पर सवाल पूछे जा रहे थे। सवाल पूछे जाने की प्रोसेस में ही पुलिस ने डारियस को पॉलीग्राफ टेस्टिंग के लिए मना लिया और जैसी की उम्मीद थी उसने सभी आरोपों को मना कर दिया। लेकिन पुलिस वालों ने टेस्ट को कुछ ऐसा बना दिया था कि जिससे लगा कि वो झूठ बोल रहा है। अब क्योंकि डारियस को लगा कि वो पकड़ा जाने वाला है तो उसने अपना जुर्म मान लिया कि हाँ वो क्राइम सीन में था। असल में टेस्ट की वजह से कुछ भी प्रूफ नहीं हो पाया था, तो इसलिए माना कि पॉलीग्राफ टेस्ट काम नहीं करते, लेकिन फिर भी वो काम के तो हैं ही। <laughs> मेरा भरोसा कीजिए, मैं झूठ नहीं बोल रहा भाई। डोगो कॉप, अगर आप अभी भी नहीं बता पाए हैं तो मैं बता दूं कि पुलिस क्रिमिनल्स को पकड़ने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, लेकिन इनमें से कोई भी उस हद तक नहीं है जितना कि जो मैं अब आपको बताने वाला हूं। वो है मालिक मैकवॉन, स्कॉटलैंड का रिटायर्ड पुलिस वाला, अपने पार्टनर डैन के साथ ड्यूटी पर था। तभी उन्हें खबर मिली कि पास के रग्बी क्लब में कोई घुस गया है। मालिक और डैन तुरंत वहां जाने के लिए भागे, लेकिन बिल्डिंग का दरवाजा उनको बंद मिला और दोनों पुलिस वालों को कोई खबर नहीं थी कि आखिर में ठग कहाँ है। उन्हें जल्दी ही कुछ सोचना था, लेकिन अच्छी बात यह रही कि डैन के पास एक अच्छा आइडिया था। वो मालिक की तरफ मुड़ा और उसने बताया कि उसके सिग्नल देते ही उसको शुरू करना है। हम्म, कुत्ते की तरह भौंकना है भाई। <laughs> जी हाँ, अब ये भला कैसे मदद कर सकता था? लेकिन इससे पहले कि मालिक के सवाल कर पाता, डैन दरवाजे की तरफ़ चला गया और चिल्लाया, अगर तुम बाहर नहीं आए तो मैं कुत्ता अंदर भेज दूँगा। और तुरंत ही मालिक को प्लान समझ में आ गया, वो क्या कर रहा है। वो खुद भी नहीं जानता था, लेकिन फिर भी उसने गहरी सांस ली और ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगा। और जितने अच्छे से वो कर सकता था, उतने अच्छे से उसने होस्टेल अलिस्टियन की आवाज़ निकाली। अच्छा हुआ ठोगों को लगा कि वो असली का कुत्ता और डर के मारे वो बाहर आ गए। अब चाहे जो भी हो, वो सामने तो आई गए थे ना, लेकिन डर से नहीं। बाद में मालूम हुआ कि वो बिल्डिंग की छत पर छुपे हुए और तभी यूनिफॉर्म में खड़े पुलिस वाले का कुत्ते की तरह भौंकना उनसे सहन नहीं हुआ और वो हंस पड़े। इसके बाद पुलिस वालों ने उनको तुरंत पकड़ लिया और अरेस्ट कर लिया। मतलब कि ट्रिक ने वैसा काम नहीं किया जैसे उसे करना चाहिए था, लेकिन फिर भी इसने काम किया। मैं सोच भी नहीं सकता कि किसी भी पुलिस वाले ने फिर कभी ये ट्रिक यूज़ की होगी। मेरा मतलब है कि आपको इसके लिए पागल कुत्ता होना पड़ेगा, है ना? सबसे पुरानी ट्रिक किताब में good cop bad cop interrogation method सबसे पुरानी ट्रिक है और इसके बाद काम करने के पीछे का रीजन भी है। आप जानते हैं कि उसे सो कॉल्ड गंदे पुलिस वाले को, जो कि शक के घेरे वाले इंसान को उससे और गंदे तरीके से डील करता है और वहीं अच्छा पुलिस वाला आता है और ठीक उल्टा कर देता है। ये दुनिया भर के पुलिस वाले करते हैं और ये ह्यूमन साइकोलॉजी की वजह से बहुत ज़्यादा फ़ेमस भी है। गंदा पुलिस वाला इतने गंदे तरीके से ट्रीट करता है और जब अच्छा पुलिस वाला आता है तो वो अच्छे तरीके से ट्रीट करता है। तो इसीलिए जितने अच्छे होते हैं उससे कहीं ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो ऐसा करके अच्छा वाला पुलिस वाला लोगों का भरोसा ले सकता है और उसे अपने फ़ायदे के लिए यूज़ कर सकता है। और फिर जब गंदा पुलिस वाला फिर से आता है और डराने धमकाने लगता है तो क्रिमिनल को फिर पहले वाला और ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। ऐसे ही अच्छे पुलिस वाले से डील करना बुरे वाले से डील करने से कहीं ज़्यादा अच्छा लगता है और इसीलिए चांस है कि वो सारी इन्फॉर्मेशन दे देगा या फिर यूँ कहें कि देते थे, क्योंकि ये टेक्निक इतनी ज़्यादा जानी मानी हो गई है कि इसने अपनी इफेक्टिवनेस खो दी है। लेकिन फिर भी मैं प्रेशर में मर जाऊँगा भाई। अच्छा वो आगे सिर्फ़ एक चीज़ जो मैं मान सकता हूँ वो है कि आप लोगों तक फ़र्स्ट क्लास कॉन्टेंट पहुँचाना। सायरन की आवाज़। अरे पुलिस सायरन, इसे सुनकर ऐसा लगता है कि इन्हें कान के पर्दे फाड़ने के लिए बनाया गया, लेकिन इतनी तेज आवाज़ की मदद से ही पुलिस कहीं पर सेफली और जल्दी पहुँच सकती है क्या? आपने नोटिस किया है कि अलग अलग तरीके के सायरन साउंड होते हैं और ये ऐसे नहीं होते, बल्कि हर एक का अपना काम होता है। बहुत से लोगों को पता नहीं होता, लेकिन ये तीन मेन साउंड होते हैं। सबसे पहला है येल्प मोड, जिसकी आवाज़ कुछ ऐसी होती है। छी यार, ये कितना अनोइंग है। ये ज़्यादा तब बजाया जाता है जब पुलिस किसी को पकड़ रही होती है। आवाज़ के छोटे पार्ट्स दीवार से टकराते हैं और पकड़ना आसान हो जाता है। जहाँ पकड़ने के लिए ज़्यादा लोग होते हैं, वहीं फिर से आता है वेल मोड। ठीक येल्प की तरह ये सायरन भी ऊँची और धीमी आवाज़ निकालता है और ये काफ़ी धीमा होता है, जो कि इसे खाली और रूरल एरिया के लिए एकदम सही बनाता है, जहाँ पर धीमा और भारी साउंड ही दूर तक पहुँच सकता है। फाइनली हमारे पास है ये लो सायरन, तो खुद को तैयार कर लीजिए।
ये है आपका क्लासिक नीनो साउंड। ये दूसरों के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा कॉमन है और आपको हर जगह सुनने को मिल जाएगा। मुझे याद है जब मैं छोटा था तो पुलिस पुलिस खेलते टाइम ये आवाज़ें निकालता था। मैं अभी ज़ाहिर है ये आवाज़ नहीं निकालता है ना। सीक्रेट कोड वर्ड्स। अगर आपने कभी पिग लैटिन बोली है तो या फिर इनविजिबल इंक से लिखा है तो आपको पता होगा कि सीक्रेट लैंग्वेज में बात करना कितना ज़्यादा मज़ेदार होता है। लेकिन ज़ाहिर है कि कोड सिर्फ़ मज़े के लिए नहीं होते। यूएस के लॉ एनफोर्समेंट वाकई एक दूसरे से रेडियो पर बात करने के लिए इसका यूज़ करते हैं। इनफैक्ट ये बहुत यूज़ करते हैं। इन्हें टेन कोड्स कहा जाता है। हर कोड नंबर टेन से शुरू होता है। ये बताने के लिए कि कुछ इंपॉर्टेंट शुरू होने वाला है, जिसके बाद दूसरा नंबर बोला जाता है, जो कि कहावत है। कहते हैं, एग्ज़ाम्पल के लिए देख लीजिए, टेन फोर, इसका मतलब है समझ गए? समझ गया। लेकिन वहीं 1054 का मतलब है गाय भेड़ हाईवे पर है। लेकिन आप इन दोनों से ही कंफ्यूजन में नहीं होना चाहिए। जब ये 1937 में पहली बार एस्टैब्लिश हुआ तो पुलिस कोड के दो यूज़ थे। पहला तो ये कम्युनिकेशन क्लियर और आसान हो, आसानी से समझ में आए। तब रेडियो टेक्नोलॉजी इतनी सोफिस्टिकेटेड नहीं होती थी जितनी कि आज है। तो इसीलिए रेडियो स्टैटिक नहीं होते थे और आवाज़ों से डिस्टर्ब हो जाते थे और इसीलिए अच्छी कन्वर्जेशन बहुत ही मुश्किल हो जाती थी। कोड की वजह से पुलिस के रिकॉर्ड आम पब्लिक के रिकॉर्ड से अलग लगते थे। इस तरह से ऑपरेशन वगैरह सीक्रेट रखे जा सकते थे और अगर कोई आम आदमी भी आ जाता तो भी उसे बस 1098 ही सुनाई पड़ता था और जेल ब्रेक नहीं, और ऐसे वो पैनिक से बच सकते हैं। आजकल पुलिस कोड इतने पॉपुलर नहीं है अब, क्योंकि कोई यूनिफाइड सिस्टम नहीं था। इस वजह से एक ही कोड को अलग अलग तरह से समझा जा सकता है। ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो इसलिए 2006 में यूएस की फेडरल गवर्नमेंट ने पुलिस को हिदायत दी कि इस पूरे तरीके से इसको खत्म कर दे, लेकिन फिर भी आज भी बहुत सारे स्टेट इसका यूज़ करते हैं। तो भाई मैं तो बहुत ही बेकार हूँ, मुझे तो अपने परिवार वालों का बर्थडे तक याद नहीं होता। रैंडम नंबर्स और कहावतों को तो भूल ही जाइए। जी हाँ, इससे तो मुझे सिर्फ़ गुस्सा आएगा। हाईलाइट्स, एक होता है छुपे रुस्तम और फिर होते हैं साफ़ साफ़ इलीगल। सवाल और जवाब की एक वेबसाइट कोरा पर एक यूज़र ने अपने और एक कैलिफ़ोर्निया पुलिस वाले के बीच की बातें बताई। वो एक ऐसे ट्रिक के बारे में बात कर रहे थे जो कि पुलिस वाले दौड़ती हुई कार को पकड़ने के लिए करते हैं और स्पॉइलर अलर्ट, ये बहुत ही छुपे रुस्तम भी है और इलीगल भी। इस बात के डिस्क्रिप्शन में पुलिस वाला कहता है कि रात में वो एक ब्राउन पेपर टॉवल निकालता था, उसे गीला करता था और उसे अपनी हेडलाइट पर रख देता था। फिर वो घूमता था जब तक कि उसे कोई भागती हुई गाड़ी ना दिखाई दे और फिर उसका पीछा किया करते थे। आप जानते हैं पेपर टॉवल की वजह से ऐसा लगता था जैसे कि पुलिस वाले की हेडलाइट काम नहीं कर रही है और लोग ये बात हजम नहीं कर पाते थे कि पुलिस वाली कार में गड़बड़ी है, तो इसीलिए गाड़ी तेज चलाने वाले बिना अपनी कार धीमी किए भागते रहते हैं, बिना जाने कि वो उनके पीछे, और ये तब तक जब तक उनके सायरन नहीं चालू होते। फिर तो उन्हें पता चल जाता था कि उनकी बैंड बज गई और जैसे ही पुलिस वाला गाड़ी रोकता था अब सूखा हुआ पेपर टॉवल गिर जाता था। तो जब कोई गाड़ी तेज चलाने वाला खराब लाइट के बारे में बोलता था तो पुलिस वाले कहते थे कि उन्हें नहीं पता कि वो उसके बारे में बात कर रहा है। वाह, अब ये हुई ना छुपी रुस्तम वाली बात। एक हेडलाइट को चालू करके गाड़ी चलाना दुनिया भर में ज्यादातर इलीगल है, लेकिन मुझे लगता है गाड़ी तेज चलाना भी उतना ही इलीगल है। तो आपको क्या लगता है, क्या ये अपनी पावर का गलत यूज करना है या फिर इसे सपोर्ट किया जा सकता है? नीचे कॉमेंट सेक्शन में आकर बताएँ।
झांकता हुआ पुलिस वाला, अगर मेरी तरह आपको भी लगता है कि अलेक्सा आप पर जासूसी कर रही है तो तैयार हो जाइए। पुलिस के पास ऐसी टेक्नोलॉजी है कि वो आपके घर में दीवार से भी झांक सकती है। जी हाँ, तो असल में वो आपके घर में देखने के लिए इसका यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी ये कॉन्सेप्ट बहुत ही डरावना है। ये high tech radar range R के नाम से जाना जाता है और लॉ इन्फोर्समेंट इसे दीवार, जमीन और सीलिंग के अंदर हो रहे मूवमेंट के बारे में जानने के लिए यूज़ करते हैं। रेंज आर को किसी सरफेस पर रखकर उसे एक्टिवेट करके इसमें से रेडियो वेव्स निकलती हैं, जो कि सरफेस और उसके पार के स्पेस में ट्रैवल करती हैं। फिर जब वो कभी भी किसी चल रही चीज से टकराती हैं तो वो डिवाइस पर रिफ्लेक्ट करती हैं और उसे एनालाइज करती हैं। इस तरह से ये इंसानों के सांस लेने का मूवमेंट भी 50 फीट दूर से पहचाना जा सकता है। वाह, और भी क्रेजी करने वाली बात यह है कि रडार सिस्टम का और एडवांस वर्जन ड्रोन्स में भी लगाया जा सकता है, बिल्डिंग के ऊपर उड़ाया जा सकता है और इंटीरियर का थ्री डी मैप भी इसकी मदद से बनाया जा सकता है। यार क्या ये लीगल भी है? वेल हाँ, ये है। एफबीआई इसका यूज दो साल से कर रही थी और उसके बाद 2015 में मालूम हुआ कि उनके पास ये टेक्नोलॉजी भी है, तो किससे मालूम कि वो इतने टाइम से सीक्रेटली किसका मैप बना रहे थे। ऑफिशियल्स कहते हैं कि रडार का यूज सिर्फ खास ऑपरेशंस में किया जाता है और मैं बेशक कह सकता हूं कि ये उनके लिए बहुत ही यूजफुल साबित होगा, लेकिन इसकी वजह से मुझे वो बहुत ही एक्साइटमेंट हो रही है ये जानने की कि कैसा लगे जब कोई ऐसी चीज आपके घर के ऊपर आप पर नजर रख रही है और आपको पता भी न चले। अब मेरा मतलब है मुझे पहले बता देते तो कम से कम मैं अपना रूम तो साफ कर लेता। चिड़िया की निगाहें सालों की अलग अलग कंट्रोवर्सीज में सबसे ज्यादा उथल पुथल मचाने वाला सब्जेक्ट है ड्रोन्स। मेरे पापा को इन्हें गार्डन्स में उड़ाना बहुत पसंद है, लेकिन इन्हें सभी तरह की नजर रखने वाले इक्विपमेंट लगाए जा सकते हैं और इन्हें यूज भी किया जा सकता है कई दूसरे कारणों से। लेकिन आप क्या कहेंगे अगर मैं आपको बताऊं कि पेंटागन के करोड़ों रुपए लगे हैं एक नया अलबेला नजर रखने वाले इक्विपमेंट पर, जिससे लोगों पर नजर रखी जा सके। इसे कहते हैं नैनो हमिंग बर्ड और ये एक छोटी चिड़िया के शेप का ड्रोन है जो कि इतना अच्छा बना हुआ है कि अगर आप इसे देख भी लेंगे तब भी चिड़िया समझकर नजरअंदाज कर देंगे। इस छोटी चिड़िया के पंख 6.5 इंच के हैं और इसका वजन डबल ए बैटरी से भी कम है, वो भी इसके अंदर कैमरा माइक्रोफोन होने के बाद। तो एक ऑपरेटर इस ड्रोन को ऊपर उड़ा सकता है और जिस इंसान पर नजर रखी जाती है उसे पता भी नहीं चलेगा। इससे पहले कि आप हर चिड़िया को देखकर परेशान हो जाए, जरा मेरी बात सुनिए। इसके फंडिंग यूएस गवर्नमेंट से मिलने के बावजूद भी इसे पुलिस डिपार्टमेंट तक नहीं पहुंचाया गया, जितना हम जानते हैं। यहाँ बात हो रही है पेंटागन की और ये बहुत ही ज्यादा सीक्रेटिव हो सकता है, लेकिन वहीं यूएस पुलिस ने इस छोटी चिड़िया वाले ड्रोन से नजर रखने के लिए खास इंटरेस्ट दिखाया है। और क्या है, इसका बड़ा वर्जन ऑलरेडी स्पेनिश पुलिस के पास पहुंच चुका है और अगर ये सक्सेसफुल रहा तो हो सकता है हमें आसमान में ऐसे ही कई और देखने को मिल जाए। लेकिन मुझे इसके बारे में पर्याप्त पता नहीं है। मैं तो पहले ही राडार ड्रोन की वजह से बहुत कम परेशान था भाई, अब इस छोटी चिड़िया वाले कैमरा की वजह से और परेशान हो जाऊंगा। <laughs> इसे एक ऐसा आइडिया मान लेते हैं जो कि कभी नहीं उड़ सकता। पकड़म पकड़ाई, इस बात में कोई शक नहीं है कि कार से पकड़ने वाले सीन पिक्चरों में बहुत ही गजब के होते हैं, लेकिन जब असली जिंदगी में पुलिस तेज कार से किसी क्रिमिनल को पकड़ती है तो ये पुलिस और आम आदमी दोनों के लिए खतरा साबित हो सकता है। इसका solution star chase, of course. Star क्या? <laughs> ये छोटा सा कॉन्ट्रैप्शन नॉर्मल ही लग रहा होगा, लेकिन इसमें इनबिल्ट जीपीएस ट्रैकर है और इसे चलते हुए व्हीकल्स पर लॉन्चर से लॉन्च किया जा सकता है, जो कि पुलिस की कार के पीछे लगा होता है। ठीक है, यह बहुत ही कूल था, जब पकड़म पकड़ाई के बीच में हूँ, तब पुलिस शक के घेरे में खड़े इंसान के व्हीकल पर लेजर पॉइंटर लगा सकती है। एक बार पोजीशन में रख दिया जाए तो बस एक बटन दबाने से ही बिल्डअप दबी हुई हवा रिलीज हो जाती है, जिसकी वजह से ये सामने उड़ जाता है और फिर अपने टारगेट को हिट करता है। इंडस्ट्रियल ग्लू की ताकत से ये चीज़ पक्की होती है कि कहीं नहीं जा रहा है। और सबसे छुपी रुस्तम चीज़, ये डिवाइस सिर्फ एक गोल्फ बॉल जितनी है, जिसकी वजह से अगर आप इसे ही ना ढूंढ रहे हो तो ये आपको कभी नहीं दिखाई देगी। एक बार जब स्टार चीज को व्हीकल पर लगा दिया जाता है तो पुलिस धीमी हो सकती है और व्हीकल को ट्रैक कर सकती है, और वहीं ये बैटमैन का सस्ता वर्जन भी लग सकता है। वाह, दोनों चीज़ अच्छी है। हाँ, बेशक तभी जब आप क्रिमिनल ना हो। लॉफुल लासो सिर्फ बैटमैन ही ऐसी पिक्चर नहीं है जहां से पुलिस ने इंस्पिरेशन ली है। उनके खजाने में अगला छुपा रुस्तम इन्वेंशन है आर्सेनल बोला रैप, और ये चीज केप्ड क्रूसेडर से ज्यादा स्पाइडरमैन से ली गई है। हाथ में पकड़ी जा सकने वाली डिवाइस लेजर बना देती है, जिसकी मदद से ये पुलिस को निशाना लगाने में आसानी देती है। और पावरफुल केवलर सस्पेक्ट के हाथ और पैर में 513 सेकंड जैसी जल्दबाजी में भी निशाना लगा सकते हैं। एक बार ये किसी को लग जाए तो केवलर उनके चारों तरफ हो जाती है, जिससे कि वो बिना फोर्स लगाए ही कैद हो जाते हैं और इससे बाहर निकलने का कोई उपाय भी नहीं है। एक बार जो अगर ये आपको पकड़ दे तो बहुत टाइट पकड़ता है और इसी वजह से भागते हुए सस्पेक्ट को पकड़ने के लिए बहुत ही अच्छा टूल है। लेकिन अगर ये इतना ही ज़बरदस्त है तो ऐसा कैसे है कि आपने इसके बारे में कभी नहीं सुना? वेल, यूएस में इसे 600 लॉ एजेंसी यूज़ कर रही है, लेकिन फिर भी ये नई टेक्नोलॉजी तो है ही और मैं मानता हूँ कि मैं तो इसके लिए पूरे तरीके से तैयार हूँ। मेरा मतलब है कि ये असली गन जैसी ही काम करती है ना, बस हमें ज़रूरत है तो वो है स्पाइडरमैन के कपड़े पहनने वाले पुलिस वालों की, या फिर उससे भी बढ़िया सुपर कॉप्स क्यों। अभी अभी आपको डंक लग गया क्या? हाँ, सिर्फ पुलिस वाले ही नहीं है जो कि छुपे रुस्तम हो सकते हैं, बल्कि क्रिमिनल्स भी इतने ही छुपे रुस्तम हो सकते हैं। तो कई बार पुलिस को इन्हें पकड़ने के लिए बहुत ज़्यादा इनोवेटिव होना पड़ता है। तो पेश है स्टिंग ऑपरेशन। आपने इसके बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको इसका असली मकसद पता है? नॉर्मली स्टिंग्स में पुलिस वाला सस्पेक्ट को धोखा देता है और अंडर कवर रहता है, जैसे कि उसके क्राइम में ही उसका साथी बनकर इस तरह से वो क्रिमिनल का भरोसा जीत लेते हैं और उनकी नाक के नीचे से सबूत निकाल सकते हैं। बहुत बड़े वाले छुपे रुस्तम है भाई। और जब पर्याप्त सबूत मिल जाते हैं तो उनको डाल दिया जाता है सलाखों के पीछे। बाप रे, ये हुआ ना असली गेम। 2012 में ऐसे ही गजब के स्टिंग ऑपरेशन में एक यंग पुलिस वाला जिसका नाम था एलेक्स सेलिनास, उसने कैलिफोर्निया के हाई स्कूल में एक स्टूडेंट बनकर एंट्री ली। पुलिस जानती थी कि कुछ बच्चे स्कूल में इलीगल इंपोर्ट किया हुआ सामान बेचते हैं और ये एलेक्स को पता लगाना था कि ऐसा कौन करता है, तो इसीलिए उसने गलत नाम से ज्वाइन किया और किसी भी दूसरे स्टूडेंट की तरह रहने लगा। वो क्लास लिया करता था, फुटबॉल गेम्स देखता था और तो और होमवर्क असाइनमेंट भी करता था, लेकिन शायद ही उसके क्लास में जानते थे कि उस पर नजर रखे हुए। अगर आपने कभी इक्कीस जंप स्ट्रीट देखी है तो आपको एरिया जाना पहचाना लग सकता है। स्कूल ज्वाइन करने के आठ महीने के बाद ही एलेक्स ने पर्याप्त सबूत इकट्ठा कर लिया और कुल मिलाकर चौदह लोगों को पकड़ा और ऐसे ही ये मिशन सक्सेसफुल रहा। यार सोचो जरा कि हाई स्कूल से बाहर निकले और तुरंत नौकरी लग गई, लेकिन फिर भी कुछ साल के बाद से ही असाइनमेंट करने लग गए भाई। ये मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा ये।
फोने फ्रेजिंग, अगर पुलिस वाला मुझे कुछ भी कहे तो मैं वो करूँगा, लेकिन मैं जेल बिल्कुल नहीं जाना चाहूँगा। थैंक यू. लेकिन पता है, कई बार ज़रूरी नहीं होता कि हम उनकी बात को मान लें। आप जानते हैं, आपको फंसाने के लिए, आपसे अपने मन की चीज़ करवाने के लिए वो अपनी लैंग्वेज बहुत ही सावधानी से यूज़ करते हैं। सोचिए आप रोड में ड्राइव कर रहे हैं कि तभी पुलिस वाला आपको रोक दे और भौंके, <laughs> मुझे ज़रूरत है कि आप मुझे अपनी गाड़ी की चेकिंग करने दें। ये किसी पुलिस वाले की तरह ही लग रहा है, लेकिन ये नहीं है। ज़ाहिर है पुलिस वाला कह रहा है कि उसे ज़रूरत है, लेकिन वो आपको इस चीज़ का ऑर्डर नहीं दे रहा है। ये बस ऑर्डर लग रहा है क्योंकि उसने इसे ऐसे बोला क्योंकि पुलिस वाले अथॉरिटी में होते हैं, इसीलिए हमें लगता है कि ये जो बोल रहे हैं वो हमें करना होगा। लेकिन कई बार आपके पास अधिकार है कि आप उनको मना कर सकते हैं। तो अगर पुलिस वाला आपसे कहे कि मैम मैं चाहता हूँ कि आप कीड़ा बन जाएँ, तो आपको जानकर राहत मिलेगी कि आप उसको मना कर सकती हैं। लेकिन मैं झूठ नहीं बोलूँगा, मैं तो एक बहुत अच्छा कीड़ा बन सकता हूँ भाई। बेवकूफ़ बनो। सब यूनिक होते हैं और खुद में खास होते हैं, या फिर कम से कम मेरी माँ तो मुझे यही बोलते हैं। लेकिन इस बात से कोई मना नहीं कर सकता कि आम, कुछ लोग औरों के कंपैरिजन में ट्यूबलाइट होते हैं और पुलिस को ये बात बहुत अच्छे से मालूम है, तो इसीलिए कई बार वो कोई ट्रिकी इंट्रोगेशन से सवाल पूछते हैं। लेकिन आखिर वो ऐसा क्या पूछ सकते हैं? मतलब अगर किसी सस्पेक्ट को लगता है कि कोई पुलिस अफसर ज़्यादा प्रोफेशनल है तो वो किसी भी हाल में नहीं बोलेगा। लेकिन मान लीजिए कि अगर इंट्रोगेटर ज़रा धीमा है तो ऐसे में सस्पेक्ट भी ज़रा ढीला पड़ जाएगा और वो नॉर्मली जितना सावधान रहता है उससे कहीं ज़्यादा ढीला पड़ जाएगा। तो वो ऐसे में कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं जो वो नहीं देते। रिटायर्ड न्यू जर्सी के कॉप डेविड एम्ब्रोज ने कहा कि ये ट्रिक उन लोगों पर ज्यादा काम करती है जहां पर सक्सेसफुल लोग होते हैं और आसानी से खुद को दूसरों से ऊपर मान लेते हैं। दुख की बात है, अगर मैं पुलिस अफसर होता ना तो मैं ये कैरेक्टर कभी नहीं प्ले कर पाता। मतलब यार कम ऑन, मैं कितना ज्यादा होशियार हूँ, वो कभी बेवकूफ नहीं बनेंगे। ठीक है, फिर आज के लिए हमारे पास इतनी ही ट्रिक्स हैं। इनमें से कौन सी ट्रिक आपको सबसे ज्यादा अच्छी लगी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं, और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया।